एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with rajasahab में। और आज हम 15 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि वन एटॉमिक मास यूनिट द्रव्यमान को पूरी तरह विनष्ट करने पर कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, हमें ये बताना है। आपके ऑप्शन है A zero, B one hundred six mega electron volt, C है five hundred thirty five mega electron volt और डी है nine hundred thirty one mega electron volt. तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option D nine hundred thirty one mega electron volt. और ये वैल्यू कैसे आई अगर हमें ये जानना है तो जो, जो हमें आइंस्टीन का फॉर्मूला पता है E equal to M C का स्क्वायर, वहाँ पे जब हम वैल्यूज़ पुटअप करेंगे तो हमें सॉल्व करने पर ये वैल्यू प्राप्त होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि 25 मिलीलीटर सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन के पूर्ण उदासीकरण के लिए 16 ग्राम द्विभाषमिक अम्ल की आवश्यकता है, तो हमें अम्ल का अणुभार क्या होगा ये बताना है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है कि जो हमारा n equal होता है वेट जो दिया रहेगा वो upon E into one thousand upon V जो होगा वो मिलीलीटर में होगा। यहाँ पे वेट जो हमको दिया गया है, यहाँ पे आपको जो पूछा गया है कि ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स दिया गया है तो आप उसको पुट कर दीजिए zero point one six into thousand. और यहाँ पे वी जो हमको दिया गया है ट्वेंटी फाइव एम एल, उसको हम लिखेंगे। अब बात हो रही है यहाँ पे जो आपको कैपिटल ई दिया है, ये जो आपका होता है मॉलिक्यूलर वेट अपॉन जेड होता है, ठीक है। मॉलिक्यूलर वेट जो दिया रहेगा वो या हमें फाइंड आउट करनी है वो, और उसके अपॉन में रहता है जेड। अब then हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या करेंगे हम, हमको निकालना है उसका, यहाँ पे आपको पूछा गया है कि उसका अणुभार मतलब मॉलिक्यूलर वेट निकालना है, तो एम डब्ल्यू इक्वल टू आपका हो जाएगा जो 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 वैल्यूज़ हमको पता है उसको हम पुट करेंगे, तो हमने जितनी वैल्यूज़ पुट की थी उसको लिख देंगे, तो ये हो जाएगा two into zero point one six, जो जो हमने पुट किया था वही हम लिख रहे हैं, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा ऐड नहीं कर रहे हैं, one thousand upon twenty five. Then जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको वैल्यू मिलेगी वो होगी वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, तो आपका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, ये जो फॉर्मूला दिया है उसमें ही आपको जो वैल्यूज़ पता है उसे आपको पुट करते जाना है।
देन आपको ये मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि निम्न में से कौन सा ऐसा सल्फाइड है जो पीले रंग का होता है, हमें ये बताना है। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, कैडमियम सल्फाइड जो होता है हमारा वो पीले रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक सरल लोलक का आवर्तकाल निर्भर करता है। आपके ऑप्शन है ए एम पर, बी एल पर और सी है बोथ या डी है इनमें से कोई नहीं। तो सरल लोलक का यहाँ पे आपको आवर्तकाल पूछा है। तो एक चीज़ हम जानते हैं कि सरल लोलक के लिए आवर्तकाल का जो फॉर्मूला होता है T equal to two pi root over L upon G होता है। इसका मतलब जो आपका टी है उसका आवर्तकाल वो अनुक्रमानुपाती होता है उसके लंबाई के, यही प्रभाव प्रभाव प्रभावीकारी जो लंबाई होती है। इसका मतलब आप ये कह सकते हैं कि सरल लोलक का जो आवर्तकाल होता है वो उसके प्रभावकारी लंबाई के वर्गमूल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लंबाई पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि हमको दिया गया है कि यदि फास्फोरिक अम्ल का अणुभार समझ लो आपको दिया गया है कैपिटल एम है, तो हम हमको इसका तुल्यांकी भार कितना होगा हमें ये बताना है। तो आपका जो फास्फोरिक अम्ल होता है वो द्विक्षारिक अम्ल होता है, ठीक है। और यहाँ पे इसका पूछा गया है आपको तुल्यांकी भार, तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, तुल्यांकी भार जो होता है हमारा, तुल्यांकी भार इक्वल टू होता है जो हमको अणुभार दिया गया है वो, और अपॉन में उसका रहता है क्षारकता, उसमें जिस भी टाइप की क्षारकता जो आपको तत्व दिया है उसमें पाई जा रही है वो। तो यहाँ पे अणुभार आपको दे दिया गया है कि सपोज कैपिटल एम है तो आप कैपिटल एम लिख दीजिए, और क्षारकता के लिए आपको ये याद रखना है कि आपको जो भी तत्व दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे आपको फास्फोरिक अम्ल दिया गया है तो फास्फोरिक अम्ल द्विक्षारी होता है। आपको ये चीज़ याद रखना है कि कौन किस टाइप का क्षारकता रखता है, तो आप द्विक्षारिक है तो यहाँ पे आप दो लिख देंगे तो आपका इसका तुल्यांकी भार आपको प्राप्त हो जाएगा। आपका राइट आंसर हो जाएगा option B capital M upon two. Next question हम देखते हैं कि चल कुंडली धारा मापी में विद्युत धारा एवं कुंडली के विक्षेप में क्या संबंध होता है, हमें ये बताना है। तो संबंध में आपको कुछ कुछ दिया गया है, जो आपका आई है वो प्रोपोर्शनल होता है टेन थीटा के, आपका ऑप्शन बी है आई प्रोपोर्शनल होता है थीटा के, सी है आई जो है वो प्रोपोर्शनल टू है थीटा स्क्वायर के, या आई जो होता है वो आपका प्रोपोर्शनल होता है रूट ओवर थीटा के। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आई जो है आपका वो प्रोपोर्शनल होता है थीटा के। मतलब यहाँ पे जो चल कुंडली धारा मापी की विद्युत धारा होती है वो कुंडली के विक्षेप में आपको संबंध बताना है तो वो अनुक्रमानुपाती होती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्वेश्चन।
कि एक व्यक्ति का लिफ्ट में भार जब वह स्थिर अवस्था में है तथा जब वह एक समान त्वरण ए से नीचे की ओर आ रहा है, ठीक है, तो उसका अनुपात हमको दिया गया है तीन अनुपात दो है, तो हमें ए का मान बताना है। ए मतलब वहाँ पे हमें त्वरण का मान बताना है। तो यहाँ पे जब लिफ्ट रुकी है तब के कंडीशन में उसका भार स्थिर है। स्थिर है का मतलब क्या है आपका डब्लू वन इक्वल टू मान लीजिए एम जी है। इस टाइम वह स्थिर है, रुकी हुई है लिफ्ट, तब के कंडीशन में देख रहे हैं। अब यहाँ पे कह रहा है कि जब लिफ्ट नीचे की ओर आती है तो नीचे की ओर आएगी, उस कंडीशन में क्या होगा आपका एम रहेगा और साथ ही साथ उसमें एक त्वरण से जो ए त्वरण से नीचे आ रही है तो ये हो जाएगा जी माइनस ए, ठीक। उसके बाद आप क्या करेंगे, इसके लिए एक वो होता है W one upon W two कर दीजिए। डब्लू वन की वैल्यू आपको पता है एम जी और डब्लू टू जो हो रहेगा आपका एम जी माइनस ए है, तो यहाँ पे आपका एम और एम कैंसल आउट हो जाएगा, G upon G minus A बचेगा। उसको हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमारे पास रहेगा three G minus three A equal to two G हो जाएगा। उसके बाद जब हम थ्री ए को इधर ही रखें तो इधर हमारे पास क्या बचेगा जी, और जब हम ए की वैल्यू निकालेंगे तो ए की वैल्यू क्या आएगी हमारी जी बाई थ्री। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option B G by three. Next question हम देखते हैं कि एक गेंद जो है एक मेज पर बिना फिसले हुए लुढ़क रही है, तो इसकी ऊर्जा का घूर्णन गति से जुड़ा हुआ भाग होगा। उसका हमको जो उसको सॉल्व करेंगे तो उसकी वैल्यू कितना भाग है जो जुड़ा हुआ रहेगा उस ऊर्जा से, हमको ये बताना है। तो सपोज कर लीजिए कि आपके पास ये जो है आपका कोई मेज है और इस पर कोई गेंद है। अब इस गेंद के यहाँ से केंद्र, ये उसका केंद्र मान लीजिए, तो यहाँ वो वी वेग से या यू वेग कहें हम तो उससे वो गति कर रहे हैं और यहाँ पे एक ओमेगा भी लगेगा, ठीक है, ओमेगा उसका रहेगा। और उसके भा अगर वजन की हम बात करें तो वो उसका द्रव्यमान मान लीजिए कि एम है, ठीक है, स्मॉल एम है, और ये आपका गेंद है और ये गेंद जो है वो एक मेज पर बिना फिसले हुए लुढ़क रही है, ठीक है, लुढ़क रही है मतलब वो आगे बढ़ रही है, नीचे की ओर नहीं गिर रही है, वो इसी मेज पर ही है और लुढ़क रही है। तो इस कंडीशन में इस पे दो प्रकार की ऊर्जा जो होगी वो काम करेगी। एक तो होगा इसका रैखिक ऊर्जा, क्योंकि वो क्या कर रही है, लुढ़क रही है मतलब आगे की ओर जा रही है, तो इस तरफ एक रैखिक ऊर्जा कार्य करेगी, साथ ही साथ वो घूम रही है, घूमते हुए जा रही होगी, इसका मतलब क्या है उसमें घूर्णन ऊर्जा भी लगेगी। तो दोनों हम देख लेते हैं यहाँ पे, इसे अब क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पे जो कुल ऊर्जा का अगर हम मान निकालें तो कुल ऊर्जा जो होगी वो रैखिक ऊर्जा और घूर्णन ऊर्जा के बराबर होगी। तो आपकी काइनेटिक एनर्जी जो होगी इक्वल हो जाएगी, एक आपके पास रहेगा हाफ एम वी का स्क्वायर, जो रैखिक ऊर्जा होता है हमारा, ये आपका रैखिक ऊर्जा हो गया, क्योंकि उस मेज पर जब वो बॉल आगे की ओर बढ़ रही है, मतलब वो रैखिक गति हो रही है उसमें, तो यहाँ पे हम एक रैखिक ऊर्जा लेंगे और साथ ही साथ उसमें घूर्णन के कारण जो होगा तो वो उसके लिए एक फॉर्मूला होता है हाफ आई ओमेगा का स्क्वायर, ठीक है। तो फिर यहाँ पे आप क्या करेंगे कि के इक्वल टू जब आप निकालेंगे तो के इक्वल हो जाएगा हाफ एम वी का स्क्वायर एक काम करेगा और उसके साथ ही एक काम करेगा हाफ आई ओमेगा का स्क्वायर। तो हम सबसे पहले बात करें अगर काइनेटिक एनर्जी की, तो यहाँ पे हम लेंगे हाफ आई और ओमेगा का स्क्वायर। तो एक चीज़ हम जानते हैं, ये चीज़ आपको याद में रखना है कि आई की जो वैल्यू होती है, ठीक है, इसका जो आघूर्ण है इसकी वैल्यू आप आई के जगह आप लिख सकते हैं two upon five M R का स्क्वायर। ये हमको पता होना चाहिए इसे सॉल्व करने के लिए, तभी हम इसको पूरी तरह से सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम वैल्यूज़ जो दी गई है उसको पुट करते जाते हैं। ये आपका हाफ रहेगा, आई ओमे, ओमेगा का स्क्वायर हमारे पास है, तो आई के जगह आप लिख सकते हैं two upon five M R का स्क्वायर, एम और कैपिटल आर रहेगा उसका स्क्वायर, और उसके साथ ही आप एक जो दिया है आपको ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा को भी आप लिख सकते हैं वी अपॉन आर, ठीक है। ओमेगा इक्वल टू होता है, आप पढ़े होंगे आपको याद होगा, omega equal V upon R होता है, तो आप इसे लिख सकते हैं वी अपॉन कैपिटल आर का स्क्वायर। तो फिर जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये आपका आर का स्क्वायर जो है वो दोनों तरफ से कैंसल आउट हो जाएगा, तो आपके पास जो बचेगा इधर आपका टू अपॉन फाइव बचा रहेगा और अंदर ब्रैकेट में आपके पास रहेगा हाफ एम वी का स्क्वायर। तो हाफ एम वी का स्क्वायर जो ही रहता है उसको ही हम क्या कहते हैं, उसकी घूर्णन ऊर्जा कहते हैं। किसी भी वस्तु की जो घूर्णन ऊर्जा होती है उसको हम हाफ एम वी स्क्वायर कहते हैं। तो आप इसको ये लिख सकते हैं कि टू अपॉन फाइव और यहाँ पे हाफ एम वी का स्क्वायर, मतलब एम वी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, के आर, के आर से प्रदर्शित करते हैं हम उसकी घूर्णन ऊर्जा को। तो ये जो इतना भाग है उसका two upon five, two point five घूर्णन गति कितना भाग घूर्णन गति से जुड़ा होगा ये पूछा है, तो घूर्णन गति से जो जुड़ा हुआ भाग रहेगा वो आपका टू अपॉन फाइव रहेगा। होप ये आपको समझ आया होगा।
इसमें आपको सबसे पहले जो टोटल उसकी कुल ऊर्जा के लिए आपको क्या करना है, उसमें किस टाइप की ऊर्जा रहेगी वो आपको बताना है। उसके बाद आपको ये याद रखना है कि आप आई को क्या लिख सकते हैं, ओमेगा को क्या लिख सकते हैं, ये आपको माइंड में रख के चलना है। तो आई को आप लिख सकते हैं two upon five M R का स्क्वायर, ये सब फॉर्मूला से ही है, कोई हम ऐसे ही नहीं लाए हैं। और यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू आप पुट कर देंगे we upon are का स्क्वायर, then जो कैंसल आउट होगा उसको कैंसल आउट करेंगे, आपके पास हाफ एम वी का स्क्वायर बचेगा। जो हाफ एम वी का स्क्वायर होता है उसको ही हम घूर्णन ऊर्जा कहते हैं, जिसको हम यहाँ पे के आर से प्रदर्शित कर रहे हैं। तो ये जो हो जाएगा इसका 2.5 भाग जो है घूर्णन गति का शामिल होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि 25 सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्त में एक कण जो है वो 2 परिक्रमण प्रति सेकंड से गति कर रहा है, तो कण के त्वरण जो है हमको मीटर प्रति सेकंड के स्क्वायर में बताना है कि क्या होगा, उसके त्वरण का मान बताना है हमको। सपोज कर लेते हैं कि यह हमारे पास कोई त्रिज्या है, कोई वृत्त है और इसकी त्रिज्या हमको जो दी गई है वो 25 सेंटीमीटर की है। तो यहाँ और साथ ही साथ आपको F की वैल्यू दी गई है, F की जो वैल्यू है वो 2 परिक्रमण प्रति सेकंड, मतलब जो F की वैल्यू आपकी हो जाएगी 2 रिजोल्यूशन पर सेकंड, लिख सकते हैं आप इसको टू are पर सेकेंड। ये तो हो गया। अब, अब इसमें हमें बताना है कि वृत्तीय पथ पर परिक्रमण करते हुए कण के वेग उस समय जो त्वरण होगा, हमें कण के त्वरण बताना है हमें। तो यहाँ पे त्वरण के लिए आप जो फॉर्मूला जानते हैं, ए इक्वल टू होता है ओमेगा स्क्वायर आर होता है कैपिटल आर। ओमेगा स्क्वायर की जगह आप रख सकते हैं टू पाई एफ, इसका स्क्वायर हो जाएगा और कैपिटल आर रहेगा। टू पाई एफ में जब आप इसको करेंगे तो टू का हो जाएगा फोर पाई का स्क्वायर और एफ की वैल्यू भी आपको यहाँ पे ऑलरेडी दी गई हुई है टू are पर सेकेंड, तो उसको भी पुट करेंगे तो ये भी आपका फोर हो जाएगा। और आर जो आपको त्रिज्या दी गई है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हमको दिया गया है, उसको पुट कर देते हैं। ट्वेंटी फाइव अपॉन सेंटीमीटर में दिया है लेकिन हमको मीटर में लाना है तो आप इसको हंड्रेड कर दीजिए। तो जब आप इतने को सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा फोर पाई का स्क्वायर मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फोर पाई का स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में फ्रिंज की चौड़ाई 0.4 मिलीमीटर है। यदि पूरे उपकरण को फोर अपॉन थ्री अपवर्तनांक के पानी में डुबो दिया जाए तो ज्यामितीय विन्यासों में कोई विक्षोभ किए बिना नए फ्रिंज की चौड़ाई क्या होगा, हमें ये बताना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो वैल्यूज़ दी गई है और यंग के द्विस्लिट प्रयोग में आपको पूछा गया है, तो यंग के द्विस्लिट प्रयोग में हम ये चीज़ जानते हैं कि बीटा जो होता है, बीटा इक्वल टू होता है lambda D upon mu. Mu की वैल्यू आपको दी गई है फोर अपॉन थ्री और लैम्डा डी के, के जो आपको यहाँ पे इसकी चौड़ाई दी गई है ज़ीरो पॉइंट फोर मिलीमीटर, उसको आप पुट करेंगे तो ये हो जाएगा zero point four into ten to the power minus three और यहाँ पे म्यू की value four upon three. Then जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमको मिलेगा zero point three into ten to the power minus three. इसका मतलब आप ये कह सकते हैं ये ज़ीरो पॉइंट थ्री मिलीमीटर, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि नाइट्रोजन तथा हीलियम गैसों में 300 केल्विन ताप पर ध्वनि के चालों का अनुपात क्या होगा, हमें ये बताना है। तो सबसे यहाँ पे आपको चाल का अनुपात पूछा है, तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है हमारे पास वी एन, ये नाइट्रोजन के लिए हो गया और अपॉन we ये हीलियम के लिए। तो इसके लिए होता है हमारा रूट ओवर एम, मतलब इसका द्रव्यमान लेंगे आप पहले हीलियम का और साथ ही साथ अपॉन में रहेगा नाइट्रोजन का। तो इसके लिए आपके पास क्या हो जाएगा, आपको पता है हीलियम का जो होता है वो फोर होता है और अगर नाइट्रोजन की बात करें तो उसका फोर्टीन, मतलब ये क्या हो जाएगा आपका two root over two upon seven होगा। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि एक एकल स्लिट के विवर्तन प्रतिरूप में तरंग दैर्ध्य लैम्डा वन का प्रथम निम्निष्ठ और लैम्डा टू के तीसरे उच्चिष्ट के संपाती है, तब हमको कौन सा जो कंडीशन दिया गया है वो सही है, हमको ये बताना है। तो पहला निम्निष्ठ जो है, पहला निम्निष्ठ जो है हमारा इक्वल में रहेगा तीसरे उच्चिष्ट के संपाती, मतलब हम वही कह रहे हैं तीसरे उच्चिष्ट के। तो इस कंडीशन में पहला निम्निष्ठ बोला है तो ये क्या हो जाएगा N lambda one equal to तीसरा उच्चिष्ट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा two N plus one और यहाँ पे हम कर देंगे, यहाँ पे लैम्डा टू में हमको दिया गया है तीसरे के लिए, तो लैम्डा टू बाई टू, ठीक है। तो पहले वाले के लिए एन की वैल्यू रहेगी वन, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास सिर्फ लैम्डा वन, और दूसरे वाले तीसरे का उच्चिष्ट पूछा है आपको, तो तीसरे के लिए आप एन की वैल्यू तीन जो रखेंगे, पुट करेंगे, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा seven upon two lambda two हो जाएगा। और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा थ्री पॉइंट फाइव, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो दिया है lambda one equal to three point five lambda two. Next question देखते हैं कि नियत वेग v से गतिमान m द्रव्यमान की एक वस्तु उसी वेग से विपरीत दिशा में गतिमान m द्रव्यमान की दूसरी वस्तु से टकराती है और उससे चिपक जाती है, तो टक्कर के बाद संयुक्त वस्तु का वेग क्या होगा हमको ये बताना है। तो इस स्थिति में आपको दिया गया है आपका ऑप्शन वी ए, ए जो है वो वी है, बी है टू we होगा, सी जो है शून्य होगा, या डी जो है वी अपॉन टू होगा। तो जुड़ने के बाद जो वेग हम की बात करें तो उस टाइम जो आपका संघट्ट गुणांक होगा, मतलब ई की वैल्यू जो है वो ज़ीरो हो जाएगी। ई की वैल्यू ज़ीरो होगी तो संवेग संरक्षण के नियम से क्या होगा कि जो आपका टू एम वी जो आप निकालेंगे, मतलब वी का वैल्यू भी ज़ीरो हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ज़ीरो। वस्तु का वेग पूछा है तो यहाँ पे जब आप उसका संघट्ट गुणांक ई का वैल्यू ज़ीरो है तो ई के ई से ही फॉर्मूला बनता है वेग का, तो v का वैल्यू भी यहाँ पे संवेग संरक्षण के नियम से ज़ीरो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि चित्र में प्रदर्शित परिपथ में सेल का विद्युत वाहक बल जो है हमको टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिया है तथा आंतरिक प्रतिरोध इसमें नगण्य है, तो वोल्ट मीटर का प्रतिरोध आठ सौ है, तो वोल्ट मीटर का पाठ्यांक क्या होगा हमको ये बताना है। यहाँ पे ये एट हंड्रेड नहीं, ये एट्टी है, ठीक है। तब हमको बताना है कि उसका पाठ्यांक क्या होगा। तो वोल्ट मीटर में बहने वाली धारा का मान हम सबसे पहले निकाल लेते हैं, तो आई की वैल्यू हो जाएगी हमारी टू अपॉन में ये जो दो ओम आपको दिख रहा है उसको आप टोटल कर दीजिए ट्वेंटी अपॉन एट्टी, मतलब इसका हो जाएगा टू अपॉन हंड्रेड। फिर इसका हमें वोल्ट मीटर का पाठ्यांक बताना है यहाँ पे, तो पाठ्यांक जो होता है वो आई इंटू are से हम उसको दिखाते हैं, तो आई इंटू are हो जाएगा। हमको यहाँ पे जो आर का वैल्यू अस्सी जो दिया है उसके लिए हमको बताना है, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आपके पास जो पहले सॉल्व किए तो आई की वैल्यू आई टू अपॉन हंड्रेड उसको रखेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आप प्रतिरोध आर की वैल्यू आपको रखनी है, तो प्रतिरोध आपका यहाँ पे दिया गया है एट्टी उसको आप पुट करेंगे। देन जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमको मिलेगा sixteen upon ten. Sixteen upon ten मतलब वन पॉइंट सिक्स वोल्ट के आसपास। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि यह हमको चित्र दिया गया है, इसमें प्रदर्शित बिंदुओं में ए और बी के बीच का जो विभवांतर है उसका मान हमें बताना है। तो इसके विभवांतर के लिए जो है हमारे पास, हम पहले निकाल लेंगे कि सभी भुजा में प्रतिरोध का मान निकालेंगे। तो सभी भुजा में प्रतिरोध जो आएगी आपकी five plus five plus five मतलब फिफ्टीन ओम आएगी। उसके बाद आप क्या करेंगे कि यहाँ पे अगर हम प्रत्येक भुजा की बात करें तो प्रत्येक भुजा में कितनी धारा बहेगी, अगर पूछा जाए तो प्रत्येक भुजा के लिए आपका क्या हो जाएगा, टू, टू वोल्ट यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा टू अपॉन फिफ्टीन एम्पियर की धारा बहेगी प्रत्येक भुजा में। यहाँ पे हमको ए और बी के मध्य का विभवांतर बताना है। विभवांतर मतलब V A minus V B, इसकी वैल्यू हमें बतानी है। तो V A minus V B जब हम करेंगे तो आप यहाँ पे V A minus V C और प्लस में हो जाएगा V C minus V B, ठीक है। तो ये प्लस माइनस कैंसिल होगा तो आपके पास एज it is वही V A minus V B ही हो जाएगा। और यहाँ पे हम वैल्यूज पुटअप कर देंगे तो वैल्यू हो जाएगी हमारी ten into two upon fifteen. उसके बाद नेक्स्ट जो वैल्यू पुट करेंगे वो हो जाएगी minus five into two upon fifteen. Then हम जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये आपका हो जाएगा, इसे जब पूरा सॉल्व करेंगे तो फोर बाई थ्री आएगा, माइनस में आएगा टू बाई थ्री, और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास बचेगा two by three. Two by three volt आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और अगर आपको इसको और सॉल्व करके टाइप का ऑप्शन दिया तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स वोल्ट। तो ये कुछ फिफ्टीन क्वेश्चन थी जिसकी हमने प्रैक्टिस की। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.